जबलपुर में एक चाय वाले ने हिस्ट्री शीटर के चाकू मारकर हत्या कर दी। हत्या के पीछे जो वजह सामने आई है वह चौंकाने वाली है। हिस्ट्री शीटर रोज फ्री में चाय पीकर जाता था और रुपये मांगने पर धमकाने लगता। मंगलवार को रात जब दुकानदार ने उससे रुपये मांगे तो उसने चांटा मार दिया। समझाने आई मां को भी धमकी दे दिया। इससे चाय वाले को गुस्सा आ गया और उसने बदमाश की हत्या कर दी। गोरहलपुर थाना प्रभारी विजय तिवारी ने बताया कि गाजी नगर में मुकद्दर की चाय की दुकान है। रफी उर्फ रसिया उसके यहाँ रोज चाय पीने आता था और बिना रुपये दिए ही चला जाया करता था। मुकद्दर जब भी उससे रुपये मांगता था तो वह धमकाते हुए विवाद करता। बीती रात करीब साढ़े दस बजे रफी दुकान पर पहुंचा। चाय पीने के बाद वह जाने लगा तो मुकद्दर ने कहा, रफी भाई चाय के पैसे दे दो, पहले के भी बहुत बकाया है। वह सुनते ही रफी आग बगौला हो गया और मुकद्दर को जोर का थप्पड़ जड़ दिया। कहा, रुपये मांगने की हिम्मत कैसे की? शोर शराबा सुनकर दुकान के पीछे रहने वाली मुकद्दर की मां बाहर आ गई। उसने रफी को कहा, विवाद मत करो। इस पर गुस्साई रफी ने महिला को भी धक्का देकर गिरा दिया। मां के साथ हुई हाथापाई को देखकर मुकद्दर भी गुस्सा हो गया और दुकान पर रखा चाकू उठा लिया। उसने चीखते हुए रफी पर एक के बाद एक वार किए। चाकू रफी के गले में जा घुसा, जिस वजह से मौके पर ही गिर गया। खून से सने रफी को तत्काल निजी अस्पताल पहुंचाया गया, जहां डॉक्टर ने उसे मृत घोषित कर दिया। सूचना के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। हत्या के बाद वह अपनी दुकान पर ही चाकू लिए मां के साथ बैठा रहा। उसने कहा, रोज रोज फ्री में चाय पीकर जाता था, रुपये मांगों को धमकाता था, परेशान हो चुका था, क्या करता। मां के साथ हाथापाई करता देख गुस्सा आ गया और यह सब हो गया। मृतक रफी उर्फ रसिया आतदन अपराधी था। उसके खिलाफ गोहलपुर, आधार ताल और हनुमान ताल थाने में ही आठ से दस केस दर्ज हैं। लोगों का कहना है कि रसिया ने क्षेत्र में आतंक मचा रखा था।
गले के पास में चाकू मारा जिससे कि चोट आ गई और उसकी मृत्यु हो गई है। पुलिस ने प्रथम दृष्टया हत्या का मुकदमा दर्ज कर लिया है। आरोपी को हिरासत में ले लिया गया है।